Hello everybody, welcome to class 11। आज हम 11 क्लास के स्पेशल सब्जेक्ट की बात करने वाले हैं जिसका नाम है English. All over India hornbill किताब पढ़ाई जाएगी, एनसीईआरटी का सिलेबस चलेगा, कोई बोर्ड नहीं चलेगा, अब केवल चलेगा एनसीईआरटी। पहला लेसन है इसमें ThePortraitOfALady, ये पूरा करा के दे रहा हूं मैं इस वीडियो में। अगले वीडियो में we are not afraid to die if we can all be together, the ये वाला मैं करा के दूंगा। पहले पूरे चैप्टर्स करा के दे रहा हूं, फिर, फिर पूरी ये करा के दूंगा, पोयम करा के दूंगा और फिर पूरे क्वेश्चन आंसर वगैरह सब करा के दूंगा। बेफिक्र रहना, उंगली पकड़ाऊंगा और पूरा समझा के दूंगा। पहला लेसन है जिसका नाम है ThePortraitOfALady. अब भाई टाइटल समझो, ये जो टाइटल होता है ना, this title itself describe everything about the chapter. जो जो चैप्टर में होने वाला है वो सारी बातें हमको समझ में आती है किससे? टाइटल से। टाइटल देखो, ThePortraitOfALady. Lady मतलब औरत, पोर्ट्रेट मतलब यहां पे उसका एक बताया जाएगा दृश्य। यहां पे पोर्ट्रेट का लिटरल मतलब होता फोटो, पोर्ट्रेट का लिटरल मतलब होता फ्रेम की हुई फोटो। पर यहां पे जो इसका निकलेगा वो आप समझ जाओ, एक पूरी लेडी के बारे में बात होगी। और वो भी सुनो किसकी? KUSWANT SINGH। किसकी? KUSWANT SINGH। तो यहां पर हम शुरू करते हैं हमारा chapter number 1, ThePortraitOfALady. Let's get started. एक एक शब्द, एक एक लाइन, एक एक शब्द पूरा बता के दूंगा, देखते चलना। अब कोई no comments, start. My grandmother like everybody's grandmother was an old woman. पहली लाइन, जहां फुल स्टॉप आएगा वहां रुकूंगा, वो लाइन पूरी पढ़ा के दूंगा। जहां पैराग्राफ होगा पैराग्राफ पूरा रिवाइज करा के दूंगा। जहां पेज कंप्लीट होगा पूरा पेज रिवाइज करा के दूंगा। बेस्ट वे से मैं, मैं I will try my level best. आप आपका 100% दो समझने में, मैं 100% दे रहा हूं समझाने में। My mother, मेरी ग्रैंड मदर मतलब दादी, लाइक एवरीबडीज, ये है कौन सा S? Apostrophe S. Apostrophe S लगा मतलब समझ जाओ किसकी बात कर रहा, अधिकार। जैसे राम की किताब तो बोला जाएगा राम्स बुक, राम के बाद क्या लग जाएगा? Apostrophe S. तो यहां पे मेरी दादी जैसे सबकी दादी होती है, क्या है? ओल्ड वुमन, बुजुर्ग महिला। पहली लाइन खत्म, फा फा फा। My grandmother like everybody's grandmother was an old woman. मेरी दादी जैसे सबकी दादी होती है वैसे एक बुजुर्ग महिला है। She had been old and wrinkled for the 20 years that I had known her. उनके किनके? दादी के। जो दादी है उनके चेहरे पे व्रिंकल, व्रिंकल मतलब झुर्रियां, झुर्रियां कब से है? पिछले 20 सालों से, जब से मैं उनको जानती हूं। People said that she had once been young and pretty and even had a husband. बहुत बड़ी खबर जो यहाँ पे आ रही है लोगों के द्वारा, लोग कहते हैं कि मेरी दादी पहले यंग थी और प्रिटी थी, मतलब, मतलब अभी तो वो जवान थी पहले और बहुत सुंदर थी और उनका एक पति भी था। But that was hard to believe. बहुत बड़ी खबर जो हमको KUSWANT SINGH बोल रहा है, बोले मैं विश्वास नहीं कर सकता, मेरी दादी का पति भी था और वो सुंदर भी थी। My grandmother portrait, grandfather, grandfather मतलब दादा, ग्रैंडफादर मतलब दादा, portrait hung above the mantelpiece in the drawing room. सुनो KUSWANT SINGH बता रहा है, दादी तो बोले लोग बोलते एक जमाने में जवान भी थी और सुंदर भी थी और उनका हस्बैंड भी था। अब हस्बैंड मतलब इसने दादा को देखा नहीं, क्यों? मर गया होगा। My grandfather's portrait hung above the mantelpiece in the drawing room. Drawing room में KUSWANT SINGH के दादा की फोटो टंगी है, टंगी है। He wore a big turban and loose fitting clothes. दादा क्या पहनता है? दादा टर्बन पहनता है। टर्बन मतलब पगड़ी, लूज फिटिंग क्लॉथ्स मतलब कुर्ता पजामा। His long white beard cover the best part of his chest. Long white beard, beard मतलब दाढ़ी। हर सेंटेंस में एक शब्द है जो पूरी कहानी समझाएगा। देखो दादी जवान थी, यंग थी, प्रिटी थी, ये कौन कहते हैं लोग, पर KUSWANT को बिलीव नहीं होता। और इसका हस्बैंड भी था, बिलीव नहीं होता, क्यों? मर गया और उसकी फोटो टंगी है ड्राइंग रूम में। बड़ी सी पगड़ी पहनते हैं, कुर्ता पैजामा पहनते हैं। Long white beard cover the best part of his chest. He look at least 100 years old. 100 साल का दिखता है दादा, 100 साल का दिखता है। He did not the sort of a person who would have a wife और अ चिल्ड्रन। दादा इतना बुढ़ा है कि उसकी बच्चे पत्नी के बारे में नहीं सोच सकते लोग, ये सोच सकते हैं। He look as if he could only have lots and lots of grandchildren. पत्नी बच्चे नहीं, इसके पोते सोते यही होगा। ये तो लगता ही नहीं बीबी बच्चे वाला, बहुत बुढ़ा है। As for my grandmother being young and pretty, the thought was almost revolting. और दादी जवान, बाप रे, ये बात तो मेरे गले ही नहीं उतरती। The thought was almost revolting एक ईडियम है, इसका मतलब होता है बात गले ही नहीं उतरना। ये बात सुन के इसको रिवॉल्ट हो रहा है, बात इसके दिमाग में बोलते ना ये मेरे भेजे में आया ही नहीं। She often told us of the game she used to play as a child. दादी बताती है बचपन में वो क्या-क्या खेलती थी। That seemed quite absurd and undignified on her part.
दादी बताती है बचपन में मैं ये ये खेलती थी, वो हमको एब्सर्ड लगता है। एब्सर्ड मतलब मूर्खता लगती है, ऐसा हो ही नहीं सकता, उल्लू बना रही। क्यों? अनडिग्निफाई, प्रतिष्ठा के खिलाफ लगता है। And we treated it like the fables, और हम इनको कैसा समझते थे? फेबल। फेबल का मतलब होता है झूठी कहानी। फेबल का मतलब क्या होता है? झूठी कहानी। Of the prophet she used to tell us. बोलते ना अरे ये उल्लू बना रहा है, लपेटो लपेटो, बहुत बढ़िया, लपेटो लपेटो, खत्म। एक पैराग्राफ हो गया, पूरा पैराग्राफ रिवाइज करा के दे रहा हूं, ध्यान से देखना। फोटोग्राफिक प्रेजेंटेशन भी है, आप मन में बना लो फोटो, फिर मैं एक वीडियो बनाऊंगा जिसको मैं नाम दूंगा यूट्यूब शॉर्ट्स। 30 सेकेंड में पूरा वीडियो मैं समअप करूंगा चैप्टर का on the basis of photo. Photographic presentation रहेगा। अभी पूरा ये यहां से समझा रहा हूं, सुनो। My grandmother like everybody's grandmother, KUSWANT SINGH बोलता है मेरी दादी जैसे सबकी दादी होती वैसी है, उनके चेहरे में झुर्री है। लोग बोलते थे कि बोले ये बड़ी जवान थी, पर मेरे को ये विश्वास नहीं होता। इनका हस्बैंड था, मेरे को ये भी विश्वास नहीं होता। मेरे दादा मर चुके हैं, उनकी फोटो में देखता हूँ बड़ी सी पगड़ी पहनते हैं, कुर्ता पैजामा पहनते हैं, दाढ़ी है लंबी लंबी, चेस्ट तक के, छाती तक के दाढ़ी आती है। दादा को देख के ऐसा लगता है कि बस इसके तो पोते ही पोते, पोते ही पोते। और दादी बोले जवान थी ये तो मेरे दिमाग में बात आती ही नहीं। और दादी जब बताती है कि बचपन में मैं क्या-क्या खेलती थी, क्या-क्या खेलती थी, तो ऐसा लगता है फेबल्स ऑफ the prophet, ऐसा लगता है कि एक मदारी है, झूठी झूठी कहानी बता रहा है। हो गया एक पैराग्राफ कंप्लीट। नेक्स्ट पैराग्राफ, यहां तक समझ में आया? नहीं समझ में आया तो मेरे साथ बोलो। बोलो KUSWANT SINGH है, उनकी दादी है और उनके दादा है। दादी पहले जवान थी, इसको विश्वास नहीं हो रहा, दादा चले गए, दादा को देख के ऐसा लगता है कि दादा बहुत ज्यादा लड़के बच्चे वाला था। She had always been short and fat and slightly bent. दादी के बारे में सुनो, दादी शॉर्ट है, शॉर्ट मतलब हाइट कम है, फैट थोड़ी सी मोटी है, स्लाइटली बेंड कुब्बड़ निकल जाता है। जब अपन बुजुर्ग होते हैं तो हल्की सी अपनी कमर झुक जाती है, तो दादी भी ऐसी हो गई है, दुबली पतली नहीं है, मोटी है पर हल्की सी कुब्बड़ निकल गया है। Her face was a criss cross of wrinkle running from everywhere to everywhere. Now we are certain she had always been as we had. दादी, ओ दादी कैसी है? दादी मोटी है। दादी कैसी है? मोटी है। और कैसी है? छोटी है और थोड़ी सी कमर झुका के चलती है। और फेस कैसा है? फेस तो पूरा झुर्रियां वाला है। No we were certain she had always been as we had, पर जैसी है दादी वैसी ही है। ओल्ड, सो टेरिबली ओल्ड, दादी कैसी है? ओल्ड, बहुत बूढ़ी है। टेरिबली, भयानक बूढ़ी है। That she could not have grown older and had stayed the same age for 20 years. 20 साल तक के मेरे को लगता है दादी की उम्र बढ़ी ही नहीं, इतनी बुढ़ी हो गई कि अब बुढ़ी हो ही नहीं सकती।
She could, she could never have been pretty but she was always beautiful. मैं उनको प्रिटी तो नहीं बोलूंगी, जवान तो नहीं बोलूंगी, यानी ज़्यादा प्रिटी, पर सुंदर तो मैं मान सकती हूँ कि दादी बहुत सुंदर है। She hobbled about the house in a spotless white. क्या करती है? पूरा घर घूमती है दादी, पूरा घर, हॉबल्ड मतलब घूमना, पूरा घर घूमती है स्पॉटलेस वाइट। बुरा मत मानना, दादा चले गए, दादी विधवा। अब विधवा लोग क्या पहनते हैं, क्या पहनते हैं विधवा लोग? सफेद कपड़ा। तो दादी वही करती है, पूरे घर में घूमती है सफेद साड़ी पहन के। With one hand resting on her waist to balance her stoop and other telling the beads of the rosary. एक हाथ कमर पे रखती है, वेस्ट मतलब कमर, बैलेंस हर स्टूप ताकि उनका बैलेंस पूरा शरीर बराबर बना रहे। And other telling the beads of a rosary, rosary मतलब माला, माला जपती दादी, माला जपती दादी, माला जपती दादी। सुनो ध्यान से, यहां तक के बता रहा हूं, दादी इतनी बुढ़ी है कि 20 साल हो गए वो और बुढ़ी हुई नहीं। मैं प्रिटी तो नहीं मान सकती पर ब्यूटीफुल मान सकती हूं। वो दादी जो है ना पूरे घर में घूमती थी बिल्कुल सफेद साड़ी पहन के, एक हाथ कमर पे रखती थी और दूसरे हाथ से माला जपती थी। हर सिल्वर लॉक्स, लॉक्स मतलब लड़की लोग को बड़ा अच्छा लगेगा, लॉक्स का मतलब होता है वो जो निकालती है ना जुल्फें, लट जो निकालती है ना, तो, तो उनके बाल जो थे वो ऐसे निकलते थे। Her silver locks were scattered untidily, दादी के बाल पूरे सफेद हैं, चांदी जैसे बाल हैं। Scattered untidily over her pale puckered face, दादी का चेहरा पूरा एकदम पिचक गया है। And her lips constantly move in audible prayer, दादी पूजा करते रहती है कॉन्स्टेंटली, लगातार पूजा करते रहती है। Yes she was beautiful like the winter, जैसे विंटर होता है ना बर्फ के समान एकदम सफेद। लैंडस्केप इन द माउंटेन, आप देखो ठंडी के समय पूरा पहाड़ बर्फ से कितना सुंदर लगता है। An expanse of a pure white serenity breathing peace and contentment. यहां तक पूरी कहानी समझो। कैसी है ब्यूटीफुल? बोले जैसे वो माउंटेन होते हैं ना पूरे बर्फ से ढके रहते हैं, प्योर वाइट सीरेनिटी, जैसे सीन होता है ना पूरा वाइट, ऐसा है। पीस एंड कंटेनमेंट, पीस मतलब शांति और कंटेनमेंट मतलब संतुष्टि। दादी में शांति भी है, संतुष्टि भी है। दो पैराग्राफ में कंप्लीट करा के दे रहा हूं, मेरे साथ जोर से बोलो, जल्दी जल्दी बोलो। सबसे पहले KUSWANT SINGH की ग्रैंड मदर है, वो पूरी बुढ़ी हो चुकी है, 20 साल से और बुढ़ी हुई नहीं। लोग बोलते हैं कि इनका हस्बैंड था, जवान थी, बोले मैं मानता नहीं। दादा की फोटो टंगी है ड्राइंग रूम में, दादा कुर्ता पजामा पहनता है, लंबी लंबी दाढ़ी रखता है, सफेद है। दादा को देख के ऐसा लगता है कि इसकी कोई पत्नी बच्चे नहीं, बस बस पोते ही पोते, पोते ही पोते। और दादी जवान थी, इस थॉट तो मेरे दिमाग में गले ही नहीं उतरता है। और दादी बोलती बचपन में ये खेलती थी, मेरे को ये बच्चों की कहानी ऐसे लगती कि लपेटो और सुनो, दादी थोड़ी छोटी है, मोटी है और हल्की सी झुक के चलती है, पूरा शरीर में ना झुर्रियां हैं चेहरे पे, और हम पक्का मान सकते हैं कि वो इतनी बुढ़ी हो गई कि अब वो बुढ़ी हो ही नहीं सकती। 20 साल हो गए दादी की उम्र बढ़ी ही नहीं। हाँ, मैं उनको ब्यूटीफुल मान सकती हूँ, क्यों? क्योंकि वो एकदम सफ़ेद साड़ी में घूमती है, एक हाथ माला पे रखती है, एक हाथ कमर पे रखती है, सिल्वर लॉक्स जो जटा है, लट जो निकलती है बालों की, इधर उधर घूमते रहती है, एकदम एकदम सफेद, पेल है, चेहरा एकदम पीला पड़ गया, उसमें उतनी रौनक नहीं है, पक्का यानी उतना थोड़ा सा अंदर चला गया है। लिप्स कॉन्स्टेंटली मूव, पूरी प्रेयर चलते रहती है। हाँ वो सुंदर है, कैसी सुंदर है, जैसे कोई, हाँ बोलते ना, एक लड़की को देखा तो ऐसा लगा जैसे मंदिर में दिया, दिया कितना शांत रहता है, तो बोले ये भी जैसे सुंदर है, एक सीनरी की जगह, विंटर की सीनरी, पहाड़ एकदम सफेद। My grandmother and I were good friends. My parent left me with her when they went to live in a city and we are constantly together. KUSWANT SINGH अपनी दादा की दादी के साथ में रहता है, पेरेंट्स चले गए शहर, पापा मम्मी कहाँ चले गए शहर, और KUSWANT SINGH दादी के साथ में रह रहे हैं गांव पे। बहुत बड़ी खबर, गांव में दादी पोता रहता है, कुशवंत, कुशवंत की दादी। She used to wake me up in the morning and get me ready for the school. KUSWANT को दादी उठाती है, रेडी करती है, स्कूल पहुंचाती है। She said her morning prayer in a monotonous sing song while she bathed and dressed me in a hope that I would listen and get to know it heart. दादी जब सुबह पोयम करती है, प्रार्थना करती है भगवान से, तो ऐसी गाती है कि कुशवंत को सुनाई है और कुशवंत भी सीख ले। I listen because I loved her voice but never bother to learn it. KUSWANT को दादी की आवाज पसंद है पर वो कभी इसको याद नहीं करता प्रेयर को। Then she would fetch my wooden slate which she had already washed and plastered with yellow chalk. पुराना जमाना याद करो, क्या करती है दादी? स्लेट लाके देती है। आपके पापा मम्मी भी पढ़े होंगे किससे? स्लेट से। तो दादी इसको लकड़ी की स्लेट लाके देती है, बढ़िया चौक वगैरह लाके देती है और छोटा सा इंक पॉट घड़ा देती है जिसमें इंक वगैरह रखते हैं, शाही वगैरह रखते हैं, रेड पेन देती है। Tie them all in a bundle and hand it to me after a breakfast of a thick stale chapati and a little butter and sugar spread on it. We went to school. She carried several stale chapati with her for a village dog. एक एक बात समझना, कुशवंत और दादी एक साथ रहते हैं गांव में, मम्मी पापा कहाँ चले गए? शहर में। दादी कुशवंत को उठाती है, नहलाती है, तैयार करती है, सुबह की प्रार्थना ऐसी करती है कि कुशवंत सीख ले, पर कुशवंत कभी सीखता नहीं। क्यों? क्योंकि वो उतना धर्म पे उसका विश्वास नहीं है। दादी क्या देती है? स्लेट देती है, चौक देती है, इंक पॉट देती है, सबको एक बंडल बना के देती है, ब्रेकफास्ट कराती है। ब्रेकफास्ट किसका होता है? थिक स्टेल चपाती। स्टेल का मतलब समझ लो बासी। स्टेल का मतलब क्या होता है? बासी। KUSWANT SINGH अमीर नहीं है, KUSWANT SINGH गरीब है, तो बेचारा गरीब है इसलिए स्टेल चपाती खाता है, बासी चपाती खाता है। यहां वो अपनी गरीबी दिखा रहा है, आगे देखना बड़ा अमीर हो जाएगा। लिटिल बटर, मक्खन भी लगता है, शक्कर भी लगता है वही चपाती पे, और बहुत सारी बासी चपाती लेके जाई जाती है विलेज डॉग्स। विलेज डॉग्स मतलब गांव के कुत्तों के लिए। My grandmother always went to school with me because the school was attached to the temple. अगली खबर सुनो, KUSHWANT और दादी एक साथ स्कूल जाते हैं। क्यों? क्योंकि स्कूल के पास में है temple. The priest taught us the alphabet and the morning prayer. Priest मतलब पुजारी, पुजारी पढ़ाता है KUSHWANT को, और क्या पढ़ाता है? अल्फाबेट, एबीसीडी भी पढ़ाता है और सुबह की प्रेयर भी पढ़ाता है। While the children sat in the row either side in the veranda singing the alphabet और the prayer in chorus. बच्चे क्या करते हैं? अल्फाबेट चिल्लाते हैं या प्रेयर गाते हैं। My grandmother sat inside reading the scripture. दादी भी टेम्पल के अंदर जाती है और क्या पढ़ती है? स्क्रिप्चर मतलब भगवान की किताब। When we had both finish we would walk back together. जब दोनों का हो जाता है काम तब दोनों साथ में वापस आते हैं। This time the village dog would meet us with the temple door. अब बोले हमको इस समय कौन मिलते हैं? गांव के कुत्ते। They followed us to our home, growling and fighting with each other for the chapati we threw to them. जो चपाती हम उनके लिए फेंकते हैं उसके लिए दादी बोले ये लोग कुत्ते आपस में लड़ते हैं। यहां तक आपको समझ में आया कि नहीं आया? एक बार फटाक से देख लो, तीन पैराग्राफ है, मैं अब स्पीड से पढ़ाऊंगा, जोर से पढ़ाऊंगा, देखो ध्यान से। सबसे पहले इस पैराग्राफ में बताया दादी है, ग्रैंडफादर है। ग्रैंडफादर कैसे हैं? बहुत बुढ़े हैं, बोले मैं उनको मानता नहीं। दादी बोलती मैं जवान थी ये थी, हम इसको भी मानते नहीं। अब बोले दादी को बुढ़ी मैं इसलिए मानूंगा क्योंकि दादी इतनी बुढ़ी हो गई है, इतनी बुढ़ी हो गई है कि अब वो और बुढ़ी हो ही नहीं सकती। और बोले दादी को मैं ये मान सकता हूँ कि वो जैसे एकदम सफ़ेद है वैसी सुंदर है। अब सुनो, मैं और दादी साथ में रहते हैं गांव में, पापा मम्मी चले गए शहर में। दादी सुबह उठाती है, प्रेयर वगैरह करती है, मैं कभी इसको सीखता नहीं। अब दादी मेरे को स्लेट वगैरह देती, चौक देती और मैं स्कूल जाता हूँ। My grand mother, मेरी दादी मेरे साथ जाती है, क्यों? क्योंकि वो मंदिर में ग्रंथ पढ़ती है और मैं मंदिर के पास स्कूल में अपने अल्फ़ाबेट पढ़ता हूँ। और जब ख़त्म हो जाता है तो आते हैं और कुत्तों को हम रोटी डालते हैं। यहाँ तक समझ में आया? When my parents were comfortable settled in the city, they sent for us. बहुत बड़ी खबर, जब KUSHWANT के पेरेंट्स एकदम बढ़िया सेटल हो गए तो उन्होंने KUSHWANT और दादी को बुला हुआ भेजा कि तुम भी आ जाओ। That was a turning point in our friendship. Although we share the same room, my grandmother no longer came to school with me. पहले गांव का स्कूल में था KUSHWANT, दादी जाती थी लेके, सब करती थी, उठाती थी, तैयार करती थी। अब टर्निंग पॉइंट आ गया। अब क्या होता है, अब दादी KUSHWANT के साथ स्कूल नहीं जाती। I used to go to an English school in a motor bus.
भाई मोटर बस, ओ कुशवान काहे से जाएगा? Motor bus. There were no dogs in the street and she took to feeding sparrow in the courtyard of our city house. अब दादी कुत्तों को नहीं खिला के किसको खिलाती है? स्पायरोस। स्पायरोस मतलब चिड़िया। पहले दादी कुत्तों को खिलाती थी गाँव में, अब शहर में कुत्ते नहीं है तो किसको खिलाती है? चिड़िया को खिलाती है। As the year rolled by we saw less of each other. For some time she continued to wake me up and get me ready for a school. कुछ साल, कुछ समय तक उन्होंने उठाया, तैयार किया। When I came back she would ask me about the teacher had taught me. जब आता था तो पूछती थी बताओ टीचर ने क्या पढ़ाया। I would tell her English words and a little thing of Western science and learning, the law of gravity, Archimedes principle, the world being round, etcetera. ये पूछती थी कुशवान से बता क्या पढ़ाया, तो बोले आज मेरे को इंग्लिश में ये बताया, यहाँ ये बताया, लॉ ऑफ ग्रेविटी बताई, ये प्रिंसिपल बताए। This made her unhappy. She could not help me with my lessons. पहले हो सकता है वो प्रीस्ट वगैरह था, गाँव में मदद कर सकती थी दादी, अब दादी मदद नहीं कर सकती। She did not believe in the things they taught us in the school and was distressed that there was no teaching about God and scripture. बहुत बड़ी खबर, दादी को बुरा लग रहा है कि गाँव की पढ़ाई शहर में नहीं होती है, भगवान के बारे में शहर में पढ़ाया नहीं जाता। One day I announce that there were being given music lesson. एक दिन मैंने बताया दादी को, ओ दादी अब हमारे स्कूल में मुझे सिखाया जाएगा music lesson. She was very disturb. To her music have left association. It was the monopoly of harlots and the beggar and not meant for gentle folk. ध्यान से सुनना, दादी को म्यूजिक के प्रति क्या लगाव है। दादी बोलती है म्यूजिक जो है, संगीत जो है, left association, it was monopoly of harlot and beggar. ये जो, जो लड़की लोग रहती है ना, मतलब अब समझ सकते हो आप, मैं बोलना नहीं चाहता हूँ, हारलॉट्स मतलब वो जो ग्राहकों को खुश करना चाहती है उनको बोलते हैं, बैगर मतलब भीख मांगने वाले। भीख मांगने वाले के लिए जरूरी है बोले म्यूजिक। हारलॉट वो लड़की जो सबको ग्राहकों को खुश करती है उसके लिए जरूरी है। जेंटल फॉक अच्छे लोगों के लिए म्यूजिक जरूरी नहीं है। हाँ वही वही वही, हाँ पेड वुमेन भी बोल सकते हैं, प्रोस्टिट्यूट्स भी बोल सकते हैं। She said nothing but her silence made disapproval. She rarely talk to me after that. जैसे ही दादी को पता चला कि मेरे को म्यूजिक सिखाया जा रहा है, अब दादी ने मुझसे बात करना बंद कर दिया। Then I went up to university. I was given a room of my own. The common link of friendship was snapped.
अब जब KUSWANT SINGH यूनिवर्सिटी गया, इनको अलग से रूम मिल गया। अब दादी और पोते का रूम भी अलग हो गया, अब इनके बीच में कोई संबंध नहीं। My grandmother accepted her seclusion with resignation. दादी ने यह स्वीकार कर लिया कि अब मेरे को अकेले रहना है। She rarely left spinning wheel to talk to anyone. अब दादी चलाती है चरखा, दादी किसी से बात नहीं करती। From sunrise to sunset she sat by her wheel spinning and reciting prayer. दादी दो ही काम करती है, क्या करती है? चरखा चलाती है और प्रेयर गाती है। Only in the afternoon she relax for a while to feed the sparrow. दादी ने काम ठान लिया, दादी ने काम ठान लिया। अब दादी चरखा चलाएगी और चिड़िया को खिलाएगी और कोई दूसरा काम नहीं करेगी। While she sat in the veranda breaking the bread into little bits. दादी ब्रेड को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ती है। Hundreds of little birds collected round her, creating a veritable bedlam of chirping. सैकड़ों, बहुत सारी गौरैया आ जाती है और वेरिटेबल बेडलम ऑफ चिरपिंग, सच में मजाक नहीं, सच में मच्छी बाजार लग जाता, चू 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 चू। Some came and perched on her legs, कई चिड़िया तो उनके पैर पे आके बैठ जाती है। अदर ऑन हर शोल्डर, कई उनके कंधे पे बैठ जाती है। Some even sat on her head, कई तो सिर पे बैठ जाती है। बहुत बड़ी बात, कोई पैर पे, कोई कंधे पे, कोई सिर पे। She smile but never shoot them away. वो हंसती है पर कभी किसी को भगाती नहीं। शूट देम अवे मतलब भगाना होता है, वो कभी भगाती नहीं। It used to be the happiest half hour of the day for her. सबसे अच्छा टाइम दादी के लिए बीतता है यहाँ पर। जल्दी से पूरा लेसन रिवाइज करना। KUSWANT SINGH है, KUSWANT SINGH की दादी है, दादा है, दादा चले गए, दादा की फोटो टंगी है, फोटो देख के ऐसा लगता है दादा बहुत बड़ा बुढ़ा है, इसके दादा के नाती पोते ही होंगे और कुछ भी हो ही नहीं सकता। दादी भी इतनी बुढ़ी हो गई है कि 20 साल में और बुढ़ी हो ही नहीं पाई। मैं जब से देख रहा हूं जैसी की वैसी है। अब सुनो, दादी कैसी है? एकदम सफेद है, दादी के बाल एकदम सफेद है, घर में घूमते रहती है, लकड़ी ले लेती है और माला जपते रहती है। 24 घंटे दादी माला जपती है। गांव के कुत्तों को दादी क्या करती थी? रोटी खिलाती थी, KUSWANT SINGH के साथ जाती थी। अब ये कहाँ आ गए? सिटी। तो सिटी में दादी ने किसको खिलाना चालू कर लिया? अब कुत्तों को नहीं, अब दादी खिलाती है इस स्पैरो को। हजारों स्पैरो आती है, बैठती है, कोई को दिक्कत नहीं। अब जब मैं बा-, बड़ा हुआ तो दादी ने अब चरखा चलाना चालू कर दिया, बात करना कर दिया बंद। अब देखो, KUSWANT पहले स्कूल गया गांव में, फिर कहाँ गया? सिटी में, फिर कहाँ गया? यूनिवर्सिटी। अब KUSWANT SINGH जाएंगे विदेश। When I decided to go abroad for further study, I was sure my grandmother would be upset. I would be away for 5 years. पहले के जमाने में जैसे गांधी जी वगैरह गए थे, बिल्कुल आएंगे ही नहीं, ऐसा नहीं कि हर 2-3 महीने में आएंगे। हाँ हाँ, अवे मतलब अवे। 5 साल तक के KUSWANT SINGH जा रहे हैं विदेश। And at her age one could never tell.
समझो, बड़ी बात बोल दी। नेवर टेल मतलब पाँच साल बाद दादी रहे या ना रहे, but my grandmother could. She was not even sentimental. She came to leave at the railway station but did not talk or show any emotion. दादी आई रेलवे स्टेशन पर कोई बात नहीं की। Her lips moved in the prayer, her mind was lost in the prayer. जवान भी चल रहे हैं प्रार्थना में और दिमाग भी खो गया प्रार्थना में। Her fingers were busy telling the beats of a rosary. हाथ से माला ही जप रही है। Silently she kissed my forehead, माथा चूमा। And why had life to cherish the moist imprint as perhaps last sign of physical contact between us. Khushwant को ऐसा लगा कि ये लास्ट साइन है, लास्ट हो गया, अब इसके बाद मैं दादी से मिलूँगा नहीं। But that was not so. After five year I came back home and I was her at that station. क्या हुआ? कुशवांत चला गया विदेश। कुशवांत को लगा अब तो मैं दादी को देख ही नहीं पाऊँगा। पर जब कुशवांत वापस आता है तो उसको दादी दिखती है पाँच साल बाद, वो भी स्टेशन पे। She did not look a day older, she still had no time for words. दादी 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 को कोई बात से मतलब नहीं। And while she clasped me in her arm, I could hear her reciting her prayer. जब दादी ने मेरे को एकदम कस के गले लगाया, मैं समझ गया दादी प्रेयर कर रही है। Even on the first day of my arrival, her happiest moment were with her sparrows. मेरे आने के पहले दिन भी दादी को कोई खुशी नहीं हुई, वो अपनी चिड़िया के साथ में प्यार कर रही है, उन्हीं को खिला रही है। Whom she fed longer with frivolous rebukes. अब वो दादी चिड़ियाओं को बहुत फ्रीवियोलियस रिब्यूक्स एकदम दिल से खिलाती है। अब कोई कितना ही चिल्लाए कुछ करे उनको कोई परवाह नहीं। In the evening a change came over her, she did not pray. शाम के समय एक चेंज आया, दादी ने प्रार्थना नहीं की। बहुत बड़ी खबर आ रही है, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज, दादी ने प्रार्थना नहीं की, बहुत बड़ी खबर, दादी ने प्रार्थना नहीं की। She collected the women of the neighbour, got an old drum and started to sing. दादी ने प्रार्थना नहीं की और गाना गा रही है। For several hour she thumped the drag. क्या किया, क्या किया, एक ड्रम बजाया। सेवरल our, काफी सारे घंटों तक के दादी ने ड्रम बजाया, ढोलक मंजीरे बजाए। यहाँ तक चैप्टर जल्दी से रिवाइज करा रहा हूँ, ध्यान से सुनना, पूरा किताब से बात कर रहा हूँ, जल्दी से देखो। पहले उसमें है, पहले पेज में जो काम की बात है यह है, कुशवांत की दादी सबकी दादी के समान बुढ़ी है, दादा की छाती पे दाढ़ी है, बड़े गजब के कपड़े पहनते हैं, दादी जवान थी, ये बात एकदम खत्म हो गई। दादी बीस साल से बुढ़ी नहीं हुई, जैसी की वैसी है। हाँ मैं उसको मान सकता हूँ कि एकदम सफेद है, बहुत प्यारी है। अब सुनो, यहाँ पे सुनो, मैं गाँव में था, दादी मेरे को खिलाती पिलाती तैयार करती और गाँव में लेके जाती, और क्या करती, गांव में टेम्पल में वो भी अपना पढ़ाई करती, मैं भी अपना पढ़ाई करता। क्यों? क्योंकि वो सब पास में था। उसके बाद में क्या होता, हम दोनों आ जाते शहर। शहर आते तो अब मैं स्कूल जाता इंग्लिश वाले। अब दादी मेरे को उठाती नहीं, अब हमारी बात होती कम। अब दादी बोलती क्या है ये, अब बोले ख़त्म। अब मेरे को म्यूज़िक सिखाई जाती तो दादी तो मेरे से बात करना ही कर देती बंद। जब मैं यूनिवर्सिटी जाता तो मेरा रूम सेपरेट हो जाता, अब हमारे दोनों के बीच में कोई फ्रेंडशिप वाली बात नहीं। अब दादी किसको खिलाती है, स्पैरोज को खिलाती है और सबको लेके आती है, कोई दिक्कत नहीं। अब जब मैं विदेश जा रहा हूँ तो दादी आके बोलती है चुपचाप, कोई दिक्कत नहीं। अब दादी के लिए केवल एक ही चीज़ अच्छी है, वो है उनकी स्पैरो। पाँच साल बाद जब ये वापस आता है तो भी दादी इस पर ध्यान नहीं देती, अपनी प्रार्थना में लगी रहती है। एक दिन दादी प्रार्थना नहीं करती है और वो पड़ोसी के यहाँ से ड्रम लेके आती है, डेलापिटेड ड्रम, ढोल, फटा हुआ ढोल लेके आती है, and sang of the home coming warriors, home घर आजा परदेसी तेरा देश बुलाए, ये गाने वगैरह वो गाती है। We had to persuade her to stop and avoid over straining. That was first time I had known she did not pray. पहली बार मेरे को लगा कि दादी प्रार्थना के अलावा भी कुछ करती है। Next morning, next morning she was taken ill. अगली सुबह दादी हो गई बीमार। It was mild fever and doctor told it would go. हल्का सा बुखार है, डॉक्टर ने कहा चला जाएगा। But my grandmother thought differently, she told us that her end was near. समझ गई दादी कि अब मैं मरने वाली हूँ। She said that since only few hours before the close last chapter she had omitted to pray, she was not going to waste any more time talking to us. जल्दी भगो, जल्दी भगो यहाँ से, मेरे को किसी से कोई बात नहीं करना। We protested but she ignored our protest. हमने विद्रोह किया, दादी बात करना पड़ेगा। She lay peacefully in a bed praying and telling her bits. शांति से पलंग पे सो गई है, जाप कर रही है। Even before we could suspect her lips stood moving and rosary fell from her finger. दादी मर गई, दादी मर गई, दादी मर गई, दादी के हाथ से माला गिर गई। A peaceful pallor spread on her face and we know she was dead. समझ गए हम कि दादी चली गई। We lifted her off the bed and it was a customary laid on the ground and covered with a red shroud. हमने उसको उठाया, दादी को लाल उस पर बिछाया। After few hours of mourning we left her alone to make arrangement for her funeral. अंतिम संस्कार होगा दादी का, दादी को रखा और हम चले गए सामान वगैरह लाने। In the evening we went to a room with a crude structure, वो जो आता है ना अर्थी वगैरह, वो लेके गए। To take her to a cremated, ताकि वो उनको जलाया जा सके। The sun was setting and it lit the room with the veranda with a blaze of golden light. सुनहरी धूप भी बोल सकते हैं, या जब सूर्यास्त होता है तब का लाइट है। We stop halfway in the courtyard, all over the veranda, right up where she lay dead, strip wrapped in a red shroud, thousands of sparrows sat scattered on the floor.
अब समझो, हजारों चिड़िया आ गई, हजारों चिड़िया दादी की अर्थी के पास। देयर वॉज नो चिरपिंग, एक भी। आप बताओ जब रोज आती थी तो वेजिटेबल बेडलम आता था कि नहीं आता था? बिल्कुल मच्छी बाजार लगता था, चू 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 चू। आज एक भी चिरपिंग नहीं हो रही, एक चिड़िया आवाज नहीं कर रही, हजारों आई है। We felt sorry for the birds and my mother fetched some bread for them. हमको बुरा लगा, हमने थोड़ी बहुत bread the. She break it into little crumbs the way grandmother used to and threw it to them. रोटी तोड़ के दी। The sparrow took no notice of the bread. Sparrow ने ब्रेड को देखा तक के नहीं। We when we carried my grandmother corpse off, जब दादी का अर्थी उठाया, they flew away. Next morning the sweeper swept the bread into the dustbin. अगली सुबह स्वीपर ने उसको डस्टबिन में डाला, स्पैरो ने एक भी नहीं खाई। ठीक है, ये हो गया हमारा चैप्टर कंप्लीट। इसके क्वेश्चन आंसर वगैरह मैं सब करा दूंगा, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं। इसके बाद में एक पोयम है यहाँ पे, वो भी मैं आपको पढ़ा दूंगा। फटाफट चैप्टर को बता रहा हूँ। बोलो, KUSWANT SINGH थे, उनकी दादी थी, दादी इतनी बुढ़ी हो गई कि 20 साल तक के वो बुढ़ी और हुई नहीं। पहले वो कहाँ पे थे? पहले वो विलेज में थे। विलेज में दादी उठाती थी, तैयार करती थी, दोनों की चकाचक दोस्ती थी। विलेज के बाद वो कहाँ पे चले गए? सिटी। विलेज में दादी किसको खिलाती थी? डॉग को। सिटी में दादी ने किसको खिलाना चालू कर दिया? स्पैरो को। KUSWANT से भी बात कम कर लिया, अब क्या पकड़ लिया अपना? Spinning wheel. अब बाद में दादी बोलती है अब तो मेरे को किसी से कोई मतलब नहीं, अब मैं केवल क्या जपूंगी, मैं माला जपूंगी। अब दादी केवल क्या जपती है? माला। KUSWANT SINGH जाते हैं विदेश, जब आते हैं तो देखते हैं दादी है जैसी की वैसी, पर दादी कुछ बोलती नहीं। एक दिन चेंज आता है, एक दिन दादी क्या बजाती है? ड्रम। पूरी महिलाओं को इकट्ठा करती है और दादी क्या करती है? Welcome song गाती है। पहली बार KUSWANT को लगा कि दादी गाती भी है प्रेयर के अलावा। अगले दिन दादी को क्या आ जाता है? फीवर। दादी बोलती है मैं अब मरने वाली हूँ, सब भगो यहाँ से, अब मैं क्या करूंगी? I will turn the beads of my rosary, मैं माला जपूंगी। KUSWANT देखता है दादी मर चुकी होती है। अब सुनो, वो जो चिड़िया थी स्पैरोज, वो आती है थाउजेंड, हजारों चिड़िया आती है, पर इंपॉर्टेंस देखना, कोई भी चिरप नहीं करती है, कोई चीचा की आवाज नहीं होती है और कोई भी नो फूड, जरा सा भी खाना नहीं खाती है। यह था हमारा शानदार lesson number 1। Thank you so much. इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो अपने फ्रेंड्स के साथ, और जिसने subscribe नहीं किया प्लीज़ subscribe करो, और कुछ मत करो, कमेंट करके बताओ कैसा लगा, क्या लगा। फोटो वगैरह सब लेके आऊँगा, अगला वीडियो इससे भी ज़्यादा धमाकेदार बनाऊंगा। Thank you so much. हाँ ठीक है, मैं देख लिया।